हेलो दोस्तों आप सबका मेरे ब्लॉग में बहुत बहुत स्वागत है और आप सब पे मातरानी अपनी क्रिपब बनाए रखें और देखें ये सुबा का टाइम है और ये रात में ही सोच के हम सोए थे कि सुबा उठने के बाद सबसे पहला काम हमको ये कपड़े सबको ठीकान लगाना है जहां रखना है पूरे घर में कपड़ा ऐसे ही फैला हुआ है धो धोगे रखते गया है और उसके बाद देखे जमा हो गया है और ये सबको ना फोल्ड करके एक जगा पे रखना है जिसका जो जगा है वहाँ पे तो रात में ही सोच के सोई थे कि इसको सुबा उ ऐसा होता है और काम बढ़ा होता है गर्मे के दिन में कम काम होता है मेरे लिए दिन चोटा और काम बहुत ज़्यादा हो जाता है देखिए ये सब को गदा में था वो खोली लगा दिये उसके बाद ये सब को जाल लेते हैं सोपापर का सारा कभर को जाल लिए दूल दस्ट भी उतना ही ज़्यादा आता है और उसके बाद देखिए इधर भी कुछ कपड़ पड़ा हुआ है ये सब को भी फोल्ड कर लेते हैं जब भी हम कपड़ा कामबार देखते हैं तो हमको लगता कि अब कभी कपड़ा नहीं खर देंगे लेकिन फिर कहीं जाना हो ना तो लगता कि कपड़ा ही नहीं मेरे पास फिर कपड़ा खरीद लेते हैं कपड़ा खरीदन के बाद ये सुबा सुबा बेट सब को भी जाड़ लेते हैं और ये टाइम है ना सुबा का छे बज रहा और ठंड भी बहुत जादा है हवा जो चल रहा है ना पच्छुआ हवा के कारण बहुत जादा ठंड लग रहा है घर के अंदर हैं तो ठीक है अगर बाहर निकलेंगे ना तो बहुत जादा ठंड लग रहा है और अभी ये वाला हवा है ना कि जिसमें पैर हाथ ओठ एकदम सूख नहीं जाते हैं वैसा वाल तो सूख आता है तो इसलिए या नीचे विछा दियें कि वह बैठ के अराम से पढ़ेगा और हम भी बैठें बैठ के कुछ काम करेंगे और इस रूम में टीवी है ना तो अगर सूफा पर बैठ कुतना टीवी नहीं देख पाते हैं गदा रहेगा तो बैठ के लेट के ऊपिन है यंकि इसके बाद क्शह पर प्रधान को जहां रखना है वहारा रख देते हैं और इसके बाद किछ्ण का भी सफाइगा खानात बनाते हैं असके के बाद ही कुछ काम करेंगे और देखे ये मफीन को ये आगी पीछे घुनता ही रहता है डर लगता कि कभी ना देखे उसको चूट लग जाए उसके हाथ पैर में तो लाश्ट में सब काम होने के बाद अभी ये सिंग को भी साफ कर देते हैं अभी ऐसे दो दिन भर में दो तीन बार साफ होता है लेकिन अभी सुबा सुबा का जो होना सब साफ कर लेते हैं एक दम नीटेन क्लीन मेरा कीचेन दीख रहा है रात में खाना कुछ ज्यादा ही बन ग अखिए उसके बाद घर में एकल में सलीकया जारू जारू और इसके बाद पन्शा लगाएंगे तो लग्षेर करें का पूसा रह है जाता है ह eyeball करो अंग हमिएट गूंण जाता है बीर भी उट गिया है अभी तो उसका चुट्टी चल रहा है तो उसका भी टाइम अच्छा पास हो जा रहा है उसके बाद लगा लेते हैं पूछा हाथ से पूछा लगाने में तो उसका टाइम लगता है दस से पने मिंट लग जाता है यहां पे बहुत आराम से पूछते हैं तो अगर हरबर में पूछे ना तो चूट लग जाता है हाथ में इसलिए हैं आराम आराम से पूछते हैं कि चूट नहीं लगे उसके और देखिए पूछा उचा लगाने के बाद अभी हम नहा लिये हैं और यह सोटर था ना इसको पहन लिए गंदा नहीं हुगा था तो फिर इसी को डाल लिए यही सोटर को और यहां खा रहेते हैं थायराइट का दवा कि पहले खा लेते हैं उसके बाद दूसरा काम करते हैं उसके बाद चढ़ा देते हैं चाय अब वीर कर रहा था कि मम्य हमको भूख लग रहा है जल्दी से कुछ दे दीजे और आज लेट भी हो गया था सारा काम निप्टाते चिला रहा था कि मम्य कुछ दे दो तो जटपट में क्या बने रात वाला खाना उसको खाने का मन नहीं था तो दे दिये इसको मैगी देना तो नहीं चाहिए लेकिन कभी कभी दे देते हैं उस साथ में चढ़ा देते हैं चाय ठड़ भी लग रहा था और यह सब काम करना ना के लिए एक दम बहुत मुस्किल होता है लगता है कि कोई थोड़ा सा help करने के लिए होता तो अच्छा होता लेकिन कोई नहीं है चाई बनाए ना तो फिर पता चला कि इसमें चीनी कम है तो फिर इसको डाल के गरम किये उसके बाद फिर से चाने है और इतने देरी में मैगी भी हो गया है मैगी को निकाल के बीर को दे देते हैं दे क्या देते हैं खिला देते हैं अपने से तो खाने ही पाता है और दिरे दिरे एक एक करके फीर से बर्तन जमा होता जा रहा है ये बर्तन ना कभी नहीं खाली होता है बीर को भी नहला दिये थे उसको भी ठंडा लग रहा था और उसके बाद अभी हम बना लेते हैं चिकन ये सुबा का दसी बज़रा भी बीर को बहुत मन था चिकन खाने का तो अभी बना लेते हैं चिकन ये मटर और मटर वाला जो चिकन होता है ना विंटर स्पेसल वही चिकन है अभी जो सीजन वाला मटर होता है ना उसको चिकन में डालके बनाने से बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है तो वही वला भी बना रहे हैं इसको भूंज लेते हैं मसाला भी पीस लिये हैं अब डाल देते हैं मसाला चिकन बहुत अच्छा से भूंज आ गया था तो अब डाल दिये हैं मसाला मसाले को भी बहुत अच्छे से भूंज लेते हैं और इसमें M.D.H. का जो चिकन मसाला और गरब मसाला आया था ना वो डाले थे जीरा गुल की लसुन, पीसके और थोरा सा हल्दी पॉड़र और मिर्ची पॉड़र दिये हैं और कुछ नहीं दिये हैं वस यहां इतना ही डालके बना रहे हैं और डाल देते हैं मसाला यह मतर, क् हुआ जाएगा इसे सूखा इसको बनाईगे इसमें पानी दालेंगे यह धीरे-दीरे कम आजपे 10-15 मिर्ड मेरत बना देंगे रोटी तो यह हो जाएगा और दूपहर में भी देखेंगे तो रोटी के भ थे बनाएगा अभी सब को सरदी हो गया है तो चावल लाके अभी हमको दिया कि मम्मी इसको बनाना है तो इसको बनाएंगे दूपार में चिकन को ढख कर छोड़ दिये था तो देखिए पंदा मिट के बाद चिकन कितना सुंदर बन के तयार हो गया बहुत टेस्टी बना भी था और मेरा ब्लोक भी आज का इहीं ही तक था इसा लगा अगर मेरा ब्लोक को एक लाइक दीजिएगा अपने फाम्ली फ्रेंट के साथ जिरूर से मेरे चैनल को पलिस पलिस-पलिस सस्क्राइब कर लिजिएगा और लास्ट में इसमें डाल देंगे धनिया पत्ती धनिया पत्ती का जब इसको डालेंगे न तो इसका स्वात बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और देखने में ही देखी कितना टेस्टी लग रहा है थोड़ा सा ही था ज़्यादा नहीं था और इसके साथ बना लेंगे रोटी रोटी का वीडियो हम नहीं बना है क्या रोटी का वीडियो बनाना तब फिर मिलते हैं आप सबसे एक ने ब्लोग में अपने तब तक बाई